तो हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे हमारे Elasticity of Demand चैप्टर का पार्ट सेकंड, जिसमें हम सीखेंगे कि ईडी को निकालने के और कौन से मेथड हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है रवि कश्यप और आप देख रहे हैं इकोनॉमिक्स की 95 प्लस सीरीज। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि हमने फर्स्ट पार्ट में डिस्कस कर लिया था कि ईडी क्या होता है, ठीक है, और ईडी कितने टाइप्स का होता है, जिसमें से हमें ओनली पढ़ना है प्राइस Elasticity of Demand, मांग की कीमत लोच, ठीक है। लेकिन अब क्या करना है हमारे को यहाँ पर, वो तो मैं और आपको मैंने ये फॉर्मूला भी समझा दिया था वहां पे, percentage change in demand divided by percentage change in price. लेकिन अब क्या हो रहा है, अगर क्वेश्चन में परसेंटेज में वैल्यू ना दी है, यूनिट में दी है, प्राइस में दी है, तो आप क्या करेंगे, ठीक है। जस्ट एग्जांपल के लिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं कि प्राइस जो है वो 20% घट गए, प्राइस क्या हुए 20% गिर गए, फॉल्स हो गए, चलो अच्छी बात है, परसेंटेज में दिया। लेकिन जो क्वांटिटी की बात है, क्वांटिटी मतलब मात्रा की बात आई, तो वहां पर आपको गिवन है कि वो यूनिट है वो 20 से हो गई है 30, 20 से कितनी हो गई है, 30 हो गई है। तो अब आप क्या करेंगे, तो इस केस में आपको परसेंटेज चेंज इन प्राइस दिया हुआ है, लेकिन परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी नहीं दी है। तो इस केस में आप फॉर्मूला लगाएंगे परसेंटेज चेंज इन डिमांड निकालने का, क्या होता है, new demand minus old demand divide by old demand into hundred, means नई मांग माइनस पुरानी मांग अपॉन पुरानी मांग इंटू हंड्रेड। न्यू डिमांड को हम डॉट डिनोट करेंगे Q1 से, ठीक है, और यहां पे भी Q1 से, और ओल्ड डिमांड को डिनोट करेंगे Q से। तो Q1 minus Q upon Q into hundred, Q1 minus Q upon Q into hundred, दोनों फॉर्मूला सेम है वैसे तो। ऐसे ही अगर आपका यहां तो क्वांटिटी गायब थी तो आपको परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी निकालना पड़ा, ठीक है। लेकिन अगर आपका प्राइस गायब है परसेंटेज में, तो आप फॉर्मूला लगा सकते हैं परसेंटेज चेंज इन प्राइस, कीमत में प्रतिशत परिवर्तन निकालने का, new price minus old price upon old price, और इनटू में आपका क्या जाएगा यहां पर 100, ठीक है, ये जरूर लगाना इंटू हंड्रेड। अब मैंने आपको बोला था लास्ट पार्ट में कि मैं आपको सिखाऊंगा इसका डेरिवेशन, तो डेरिवेशन करने से पहले मैं आपको इसको सॉल्व करके दिखा दूं। तो देखिए परसेंटेज चेंज इन प्राइस तो दिया हुआ है, हम परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी निकाल लेते हैं। तो न्यू कितनी है, 30 माइनस बीस अपॉन बीस इंटू हंड्रेड, सॉल्व करेंगे पाँच, ये आ गया दस इंटू पाँच, कितना आ गया फिफ्टी परसेंट, ठीक है, ये आ गया हमारा percentage change in demand. We know that हमारा फॉर्मूला क्या है, तो इसको मैं साइड कर लेता हूं। यहां पे लिखा था परसेंटेज चेंज इन डिमांड कितना, 50% निकला हमारा, और percentage change in price already given था क्वेश्चन है 20, कट कर लेंगे इसे तो 5.2 आ गया, 2.5 ED, ED is 2.5। ठीक है, तो बहुत इजी है। लेकिन एग्जाम में या कह लीजिए, अ, स्कूल में आपका दूसरा फॉर्मूला भी अप्लाई किया जाएगा जो मैंने आपको बताया था, और वो फॉर्मूला क्या था यहाँ लिख देता हूँ, ED is equal to P upon Q into delta Q upon delta P, ये फॉर्मूला। अब ये फॉर्मूला बना कैसे है मैं आपको इसकी डेरिवेशन दिखाने जा रहा हूँ। ठीक है, तो चलिए पहले इस पुराने वाले को हम क्या कर देते हैं, मिटा देते हैं। ठीक है, ये भी मिटा देते हैं और ये भी और ये भी। चलिए आपको समझना होगा ये वाला फॉर्मूला कि अब तक हमने समझाया ये वाला फॉर्मूला। अब परसेंटेज चेंज इन डिमांड अगर मैं बात करूं तो मैंने बताया था कि वो होता है Q1 one minus Q upon Q into hundred, ये ऊपर वाले के लिए only percentage change in demand. और अगर परसेंटेज चेंज इन प्राइस की बात करें तो मैंने बताया P one minus P upon P into hundred. ठीक है, अब 100 से 100 कट जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि डेल्टा पी का मतलब होता है P one minus P और डेल्टा क्यू का मतलब होता है Q1 minus Q। तो यहाँ पर Q1 minus Q को हम क्या लिख सकते हैं, डेल्टा क्यू लिख सकते हैं, आप स्मॉल क्यू भी लिख सकते हैं, नो प्रॉब्लम। अपॉन Q 100 कट ही गया है, डिवाइड बाय डेल्टा पी आ जाएगा ये, और ये आ जाएगा P। अब आपको बता दूं कि इसका डिनोमिनेटर मल्टीप्लाई हो जाएगा जाके इसमें और इसका मल्टीप्लाई हो जाएगा जाके इसमें। मैथ की भाई कैलकुलेशन है, याद हो तो अच्छी बात है, नहीं तो कोई बात नहीं। तो इसके डिनोमिनेटर जो था वो इसमें मल्टीप्लाई हो गया और इसके वाले में ऊपर वाला, तो डेल्टा क्यू को हम ऊपर रहने देते हैं, पी आया ऊपर मल्टीप्लाई में किसके, डेल्टा क्यू के। देखो ये वाला जो पी था ऊपर आ गया मल्टीप्लाई में डेल्टा क्यू के, डिवाइड बाय नीचे क्या था, क्यू मल्टीप्लाई में आया था क्यू इंटू डेल्टा पी। अब इसको और मॉडिफाई करके लिख लूं तो इसे लिख सकते हैं P upon Q into delta Q upon delta P. ठीक है, सो ये हमारा फॉर्मूला बन गया ईडी का, जो मैंने आपको बताया था, this one P upon Q into delta Q upon delta P. तो जब क्वेश्चन में आपको वैल्यू परसेंटेज में ना दी हो, क्वांटिटी में दी हो कि इतनी इतनी दी है, तो आप ऐसे सॉल्व करेंगे। चलिए इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू भी समझ लेते हैं। अब एग्जाम्पल क्या लेते हैं हम, इसको आप आराम से यहाँ पर पॉज करके इसको नोट कर सकते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन लिखने जा रहा हूँ। ठीक है, P आपका दिया है 5 और P1 दिया है 4।
ठीक है, पहला प्राइस क्या था 5, बाद में प्राइस हो गया 4। अब दूसरा क्या दिया है क्यू, क्यू दिया आपको 10, क्योंकि प्राइस घट गया है तो क्यू वन क्या हो गया 12। ठीक है, आपको याद रखना होगा कि अगर प्राइस घटेगा तो डिमांड बढ़नी चाहिए, just because of law of demand, मांग के नियम के अनुसार। ठीक है, तो अब यहां पर हम इसको सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो उसके लिए पहले मैं इसको मिटा लेता हूं। ठीक है, अब सबसे पहले हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे हमारा ईडी का। तो ईडी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है P upon Q into delta Q upon delta P, ये होता है फॉर्मूला। अब सबसे पहले P की वैल्यू रख लीजिए, P कितना है भाई 5 है, Q की वैल्यू टेन है, डेल्टा Q मैंने आपको बता चुका हूं कि ऐसे निकलेगा Q1 one माइनस क्यू, तो Q1 one minus Q, Q one कितना, कितना है बारह, बारह माइनस दस, और डेल्टा P चार माइनस पाँच। अब आपको बता दूं कि फॉर्मूले में ये वैल्यू माइनस में आएगी, तो इसके लिए आप फॉर्मूले में अपनी तरफ से माइनस पुट कर लीजिए, क्योंकि आपको ईडी माइनस में नहीं निकालना है। मैंने आपको बताया कि ईडी माइनस में आने का मतलब बस ये होता है कि प्राइस और क्वांटिटी में नेगेटिव रिलेशनशिप है, कीमत और मात्रा में ऋणात्मक संबंध है, लेकिन कभी वो ईडी माइनस में नहीं आता। और अगर आप निकाल रहे हैं तो भी सही है, लेकिन आप नीचे लिख दीजिए negative sign show the relationship between, negative relationship between price and demand. ठीक है, तो मैं तो अभी माइनस पुट कर ले रहा हूं डायरेक्ट, फॉर्मूला आप लगा सकते हैं। तो ये माइनस का फाइव अपॉन टेन इंटू ये बचा टू डिवाइड बाय माइनस का वन। अब इस माइनस को मैंने इस माइनस से कट कर दिया, माइनस की वैल्यू खत्म हो गई। उसके बाद अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, तो ये फाइव आ गया और फाइव को फाइव से कट करा तो वन, तो ईडी आ गया आपका वन। देखिए बड़े सिंपल तरीके से हो गया यहाँ पर। ठीक है, तो आप ईडी के जो क्वेश्चन है परसेंटेज वाले वो इसी तरह से सॉल्व करेंगे। ठीक है, अब आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं, अच्छा अभी और भी टाइप के न्यूमेरिकल हम सॉल्व करेंगे इसमें जिसमें ईडी गिवन होता है अदरवाइज, लेकिन आपको मैं कुछ और चीज़ें समझा दूं इसमें। अब मैं समझाता हूं आपको डिग्री ऑफ ईडी, जिसने नोट नहीं करा था पॉज करके चेक कर लेना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये ईडी का फॉर्मूला हम लिखे लिखे रहने देते हैं, डिग्री ऑफ ईडी मतलब ईडी कितना कितना हो सकता है। इसका डायग्राम तो मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में समझाऊंगा, आज बताऊं एक सिंपल सा स्केल बना देता हूं। स्केल मतलब कि ईडी मैक्सिमम और मिनिमम कितना हो सकता है। कभी हम टू निकाल रहे हैं, कभी टू पॉइंट फाइव निकाल रहे हैं, कभी वन निकाल रहे हैं, तो कितना हो सकता है। देखिए ये स्केल की बात करें तो ईडी जो मिनिमम होता है वो होता है जीरो, ठीक है, और जीरो का मतलब होता है परफेक्ट इनइलास्टिक, परफेक्ट इनइलास्टिक का मतलब है कि प्राइस में चेंज आ रहा है लेकिन डिमांड में चेंज नहीं आ रहा है, ठीक है। और अगर मैक्सिमम की बात करें तो ईडी होता है इन्फिनिटी। इन्फिनिटी का मतलब इन्फिनिटी वॉर मत ले लेना, इन्फिनिटी का मतलब अनंत। वैसे इन्फिनिटी वॉर भी वही है कि अनंत लड़ाई, ठीक है। तो यहाँ पर भी इन्फिनिटी का मतलब कुछ बहुत ज़्यादा, तो इसका मतलब हो गया परफेक्ट इलास्टिक। अब यहाँ पर परफेक्ट इलास्टिक का मतलब क्या है कि थोड़ा सा भी अगर आपने प्राइस में चेंज कर दिया ना, डिमांड जीरो हो जाएगी, मतलब डिमांड बिल्कुल ही चेंज हो जाएगी। और इसके मिड में, मिड के तो नहीं कहेंगे लेकिन तब भी ED is equal to one unitary, ठीक है। ये क्या होगा, ईडी यूनिटरी। तो अब यहां की बात करें, जब एक से कम होगा, जीरो से ज्यादा हो, तो उसे बोलेंगे ED is less than one. और अगर यहां पे होगा तो ED is greater than one, एक से ज्यादा है लेकिन इन्फिनिटी नहीं है। तो इसे सिंपल इनइलास्टिक बोल सकते हो और इलास्टिक भी चलेगा वैसे तो, लेकिन है इलास्टिक, थोड़ा बहुत चेंज हुआ है ना तो आप इलास्टिक बोलेंगे, ठीक है। इसे आप कह सकते हो लो इलास्टिक, इसे बोल सकते हो आप हाई इलास्टिक, ठीक है। इलास्टिक ये भी है, यूनिटरी इलास्टिक। तो आपका जो ईडी है हमेशा इन्हीं के बीच लाई करेगा, मींस जीरो से लेके इन्फिनिटी के अंदर ही आएगा, ठीक है। कभी भी आपका, देखो मैंने बोला मिनिमम कितना होता है, जीरो होता है। तो अगर आप ईडी को निकाल रहे हैं माइनस टू, फिर तो गलत है क्योंकि ईडी तो माइनस टू होते नहीं है, कम से कम हो सकता है जीरो। तो मैंने बोला था अगर आप ऐसे निकाल भी रहे ED is equal to minus two, तो आप लिख दीजिए कि minus sign show the negative relationship between price and demand. जो माइनस का साइन है वो केवल कीमत और मांग में क्या दर्शाता है, ऋणात्मक संबंध को दर्शाता है, बस, ठीक है। तो बेसिकली आज के पार्ट में इतना ही। अगले पार्ट में हम कुछ न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे और इसके थ्योरेटिकल पोर्शन भी डिस्कस करेंगे। तो आप इस डिस्क्रिप्शन में जाकर इसके क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आज के लिए thank you, tata and bye bye.